SAIL का बर्नपुर स्थित IISCO इस्पात संयंत्र कोरोना काल के बीच अपने प्रदर्शन को बेहतर बनाने के साथ खर्च में कटौती करने के लिए नित नई उपलब्धियों को हासिल करने में जुटा है। ISP का पावर डिस्ट्रीब्यूशन विभाग पूरे प्लांट में विद्युत आपूर्ति करता है। इसके लिए ISP डीवीसी से 220 केवी तथा 33 केवी लेवल का पावर रिसीव कर इसे सभी विभागों में डिस्ट्रीब्यूट करता है। वहीं ओल्ड प्लांट में 33 केवी नेटवर्क पावर की खपत में कमी होने पर डीवीसी को पेनल्टी भरना पड़ता है। इस समस्या को ध्यान में रखने के साथ पेनल्टी पर अंकुश लगाने के लिए पीबीएस विभाग ने इन हाउस Capacitor बैंक्स को Overhauling और रिकमीशन करने में सफलता पाई है। पीबीएस विभाग के इस उपलब्धि से अब हर महीने पेनल्टी भरने से छुटकारा मिल गया है। इस संबंध में पावर डिस्ट्रीब्यूशन डिपार्टमेंट के एजीएम श्री राजेश गुप्ता ने जानकारी देते हुए बताया।
ये जो हमारे Capacitor बैंक को हमने रिवाइव किया है, जिसकी वजह से हमको आज पावर फैक्टर इम्प्रूवमेंट की वजह से हमको आज पेनल्टी की जगह हमको रिबेट मिल रही है। तो ये हमारी पावर डिस्ट्रीब्यूशन की टीम है जिसने ये इन Capacitor बैंक को रिवाइव किया और ये Capacitor बैंक 2012 के आसपास से बहुत बुरी हालत में ख़राब थे, जिनमें रिपेयरेबल भी नहीं थे। हमने इनके कंपोनेंट्स को रिवाइव किया, पूरे रिएक्टर्स की Overhauling करी, जिसके कारण आज हम लोग इस स्थिति में हैं कि हो सकता है कि जुलाई मंथ से हम लोग जो अभी तक हम पाँच लाख रुपए के आसपास रिवाइव रिबेट अचीव कर रहे थे, हो सकता है नौ से आठ से नौ लाख रुपए के मंथली रिबेट अचीव करेंगे।
हमारा पावर डिस्ट्रीब्यूशन डिपार्टमेंट पूरे प्लांट को पावर देने का काम करता है। हम डीवीसी से 220 केवी और 33 केवी लेवल पर पावर रिसीव करते हैं, उसके बाद सभी को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। ओल्ड प्लांट में हमें पावर फैक्टर लो होने की वजह से हमारा 33 केवी नेटवर्क के इलेक्ट्रिसिटी बिल में हमें कुछ पेनाल्टीज़ पे करनी पड़ रही थी। बट जून 2018 में हमने प्लान किया कि हमें अभी ओल्ड प्लांट के में Capacitor बैंक्स रिवाइव करने होंगे। तो जून 2018 में हमने ब्लास्ट फर्नेस सबस्टेशन, फेब 2019 में इनलर हाउस और अभी जून 2020 में कोकोन सबस्टेशन का Capacitor बैंक हमने रिवाइव किया है। तो उसके बाद से हमें फ्रॉम फरवरी 2020 हमें चार से पाँच लाख रिबेट पर मंथ हमारे बिल पे मिलनी शुरू हो गई है, जो पहले हमें पेनल्टी पे होती थी। अभी हमारा जो कोकोन सबस्टेशन का स्टार्ट होने के बाद में हमें उम्मीद है कि जुलाई के बिल से हमें आठ से नौ लाख रुपए पावर फैक्टर रिबेट में मिलेंगे और इससे हमारा वो और मैक्सिमम डिमांड भी एक हमारा चार्ज होता है, जो भी अगर वायलेट होने पर हमें पेनल्टी पड़ती है, उसके भी चांसेस अब से कम हो जाएँगे।